हरा धनिया मसाले के रूप में तो इस्तेमाल होता ही है, साथ ही इसे स्वाद और खाने की सजावट और चटनी के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। यूँ तो धनिया एक ही नहीं बल्कि काफ़ी बीमारियों में कारगर साबित हुआ है। आइए जान लेते हैं इसके कुछ महत्वपूर्ण फ़ायदे। पेट संबंधी समस्याएं। धनिया गैस से छुटकारा दिलाने और पाचन तंत्र को ठीक करने में मदद करता है। इसके लिए दो कप पानी लेकर उसमें जीरे और धनिए के पत्ते डालें। इसके बाद चाय की पत्ती और सौंफ डालकर दो मिनट तक उबालें। स्वाद अनुसार इसमें शक्कर मिलाएं और थोड़ी सी अदरक भी डाल लें। इस मिश्रण का सेवन कीजिए, आपकी पेट संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। आँखों की समस्या के लिए धनिया बहुत ही फायदेमंद है। धनिया आँखों की जलन को दूर करता है। इसके लिए एक प्रकार का चूर्ण तैयार करना पड़ेगा। चूर्ण तैयार करने के लिए सौंफ, मिश्री और धनिए के बीजों को बराबर मात्रा में लेकर उसे पीस ले। अब इस चूर्ण को भोजन के बाद खाएं। पाँच ग्राम चूर्ण का सेवन करने से आँखों व हाथ पैरों की जलन से छुटकारा पाया जा सकता है। अगर आपके मुंह में छाले रहते हो, किसी भी दवाई या मेडिसिन से ठीक नहीं हो रहे हो, तो आप धनिए की हरी पत्तियों को सुबह खाली पेट चबा चबा कर खाइए। अगर आपके मुंह में कितने भी पुराने, कितने भी समय से छाले हो तो आपके छाले बिल्कुल ठीक हो जाएंगे इस धनिए का प्रयोग करने से। अगर किसी भाई या बहन को नकसीर की समस्या रहती है तो आपके लिए धनिया बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हरे धनिए की 20 ग्राम पत्तियां लेनी है, इसमें थोड़ा सा चुटकी भर कपूर मिला लेना है। इसके बाद इन दोनों को मिलाकर अच्छे से पीस लेना है। पीस कर छान कर अलग रस टाइप में निकाल लेना है। अब जो तैयार रस है, इनकी दो दो बूंदें हमें दोनों नाक के छिद्रों में टपका लेनी है और थोड़ा सा इसको अपने माथे पर भी हल्का मल लेना है। अगर आपकी नाक से खून निकलता है तो तुरंत ही बंद हो जाएगा और आपको नकसीर की समस्या कभी नहीं होगी। इसको एक हफ्ते तक लगातार अपनी नाकों में डालिए। अगर आप धनिए का सेवन लगातार करते हो तो आपकी त्वचा जो है वो बिल्कुल ग्लो करेगी और आपके जो ब्लड में जो इंसुलिन का लेवल है वो भी काफ़ी हद तक ठीक रहेगा और आपको कभी भी शुगर नहीं होगी। अगर आपको मूत्र रोग है, अगर आपका पेशाब ज़्यादा पीलापन है तो आपको करना क्या है, एक गिलास पानी के अंदर पिसा हुआ धनिया डाल करके उसको पाँच सात मिनट अच्छे से उबाले। उस धनिया को छान कर आप सुबह खाली पेट लीजिए, आपके पेशाब में ना ही तो जलन होगी और ना ही आपका पेशाब पीला आएगा और पथरी में भी काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। पथरी अगर है आपको तो वो धीरे धीरे पिघल कर मूत्र द्वार से बाहर निकल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।